हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। आज फिर आप सभी के लिए दो बिजनेस आइडिया ऐसे लेकर आए हैं जिनको आप अपने गांव से शुरू कर सकते हो और मोटा पैसा कमा सकते हो। अगर आप भी चाहते हो अपने गांव में रहकर पैसा कमाना तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। अगर आप अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हो, अपने सपनों को पूरा करना चाहते हो, आप भी चाहते हो गांव में रहकर पैसा कमाना, तो आज का ये वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को जिन कामों के बारे में बताएंगे, ये काम बिल्कुल नए होंगे और अभी तक आपके एरिया में इनको किसी ने स्टार्ट नहीं किया होगा। अगर हम कोई ऐसे काम करते हैं जिनको स्टार्ट ना के बराबर किए ना के बराबर हो तो उस बिजनेस से हम मोटा पैसा कमा सकते हैं। तो जब आप शुरू करोगे तो पैसा आप भी कमाओगे। एंड में अगर कोई भी शुरू कर ले तो उससे आपको घंटा फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि शुरू आपने पहले किया था। और लोगों की बात करें तो क्योंकि जब भी हम कोई काम स्टार्ट करते हैं तो कई लोग हमें सलाह देने आ जाते हैं कि अरे भाई ये कौन सा काम स्टार्ट कर रहे हो, इस इसमें प्रॉफिट नहीं होगा आपको। मतलब आप जब काम आगे की सीढ़ी पर चढ़ने की कोशिश करोगे तो लोग आपकी टांग पकड़कर पीछे खींचने का काम करेंगे। तो इसलिए दूसरों की ना सुनकर अगर आप बेरोजगार हो तो इस काम को अभी के समय पर शुरू कर सकते हो। तो बिना टाइम गंवाए सीधे चलते हैं टॉपिक पे कि आखिर वो कौन से बिजनेस आइडियाज हैं। तो जो नंबर एक पे बिजनेस आइडियाज हैं वो है मधुमक्खी पालन बिजनेस। हाँ दोस्तों, हाँ, सुनने को आपको अजीब लगा होगा, कई लोगों को डाउट भी होगा कि मधुमक्खी पालन बिजनेस, मधुमक्खी का कोई बिजनेस करता है। तो हाँ दोस्तों, हाँ करता है। मधुमक्खी पालन बिजनेस से आप इतना पैसा कमा सकते हो कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। और ये बिल्कुल नया है, अभी तक यूट्यूब पे बहुत कम आप लोगों को ये सुनने को मिला होगा, देखने को मिला होगा, क्योंकि मधुमक्खी मक्खी पालन बिजनेस कोई नहीं बताता। लेकिन इससे मोटी कमाई मोटी होती है। अभी के समय पे अगर आप दिसंबर में और जनवरी में इसको स्टार्ट करते हो तो आप अभी के समय पे इससे बहुत अच्छा पैसा कमाया जा सकता है। उसको करने के लिए आपको कोई करोड़ों रुपए लगाने की जरूरत नहीं है। इसका सेटअप होता है, अगर आपको इसको सही तरीके से करना है तो आप एक डिटेल में हम आप लोगों को वीडियो दे देंगे, या फिर आप किसी भी भाई की इस वीडियो देखकर आप पैसे इसको स्टार्ट कर सकते हो। दोस्तों मधुमक्खी पालन बिजनेस एक ऐसा बिजनेस है जो बहुत अच्छा प्रॉफिट देगा। लगभग आप महीने में इससे तीस से चालीस हजार रुपये कमा सकते हो, बस छोटी सी जगह से। और अभी के समय पे क्यों जरूरी होता है करना, ये भी आप जान लें पहले तो, क्योंकि अभी के समय पे जो सरसों का फूल होता है, जो मधुमक्खियों को जरूरत पड़ती है फूल की, क्योंकि जो मधुमक्खी जो रस चूस कर लाती हैं तो वो फूलों से लाती हैं, तरह तरह के फूलों। लेकिन अभी के समय पर सरसों का फूल फूल भरपूर होता है। अगर आप इस बिजनेस को, जहां आप सरसों का इलाका हो, जहां सरसों ही सरसों बोया हो, वहां पे आप अगर छोटी सी जगह से इसको शुरू करोगे तो अभी आप दो महीने में करीब लाखों रुपए कमा सकते हो, दो महीने में। जैसे कि जनवरी, फरवरी फरवरी तक फूल रहेगा, फरवरी के बाद मार्च में फूल थोड़ा कम होता जाएगा, लेकिन मार्च तक भी रहता है। लेकिन मार्च अप्रैल तक फूल बिल्कुल खत्म हो जाता है। जो जितने भी प्रकार के फूल होते जैसे खेती के जितने भी, जैसे मटर का फूल, सरसों का फूल और तरह तरह के जितने भी आ, हमारे बीज होते हैं, इन सारे के फूल धीरे धीरे अप्रैल तक खत्म हो जाते हैं। लेकिन अगर अभी के समय पे आप स्टार्ट करते हो तो अभी के समय पे बहुत अच्छा सुनहरा मौका है, जिससे आप बहुत अच्छा कमाई कर सकते हो। अगर आप मधुमक्खी पालन बिजनेस स्टार्ट करते हो तो इससे आप मोटा पैसा कमाया जा सकता है। सो दूसरा जो business idea है वो है मुर्गा पालन बिजनेस। हाँ दोस्तों, हाँ, मुर्गा पालन बिजनेस भी एक ऐसा बिजनेस है जो पूरे बारह महीने एक साथ चलता रहता है, क्योंकि आज के समय पे चिकन की डिमांड कितनी सारी है आप लोगों को भी पता होगा, क्योंकि आज के समय पे चिकन खाना हर एक व्यक्ति पसंद करता है, चाहे कोई भी हो। आज के समय पे मैटर नहीं करता कि कौन सा व्यक्ति चिकन खाना नहीं पसंद करता, हर एक व्यक्ति चिकन खाना पसंद करता है। अगर आप मुर्गे पालन मुर्गा पालन बिजनेस करते हो तो इसमें आपकी लागत बहुत कम आएगी, प्रॉफिट आपका बहुत ज़्यादा आएगा। और इसको करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी अपने गांव से थोड़ी दूर एक जगह की। अगर आपके पास कुआं है, खेत, हर एक किसान के पास खेत खेत कुआं होता है, तो खेत कुआं पे आप इसको शुरू कर सकते हो। इसके लिए करने के लिए आपको एक टीन सेट की ज़रूरत पड़ेगी। टीन सेट करवाने के बाद आप बढ़िया से उनको बच्चा खरीद कर लाइए, जहां पर इसका पहले से अच्छा खासा फॉर्म हो, वहां से खरीद कर लाइए बच्चा। वहां से खरीद के आप बच्चों को पालिए। बच्चों को पालने के बाद आप मुर्गे की बात करें तो आप एक दो से ढाई महीने में आपका जो बच्चा पाँच रुपये का बच्चा होगा वो दो से ढाई महीने में, केवल दो से ढाई महीने में आपका दो किलो से भी ज़्यादा का उसका जो वजन होगा वो बढ़ जाएगा। तो इससे भी आप मोटा पैसा कमा सकते हो। कई लोग इसको कर रहे हैं और अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। इसको करने के लिए ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, आपको बस बैठे रहना है और थोड़ा सा आ, काम करता रह करते रहना है। तो दोस्तों ये भी काम बहुत अच्छा लगा मुझे। अगर आप इस काम को करते हो तो इससे आप बहुत अच्छा पैसा कमाया जा सकता है। तो आज का ये वीडियो हम आप लोगों को इन्हीं दो business ideas पे लाए थे। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। नमस्कार, जय हिंद।